हेलो फ्रेंड्स, मैं खुशबू स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने ही चैनल Happy Seedlings में। आज है 2024 की पहली तारीख और आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। खूब खुश रहें, स्वस्थ रहें, खुशियाँ बांटें, साथ ही हरियाली भी बांटें। मैंने कल सोचा कि आज मैं संडे Garden Update की वीडियो डालती हूँ, पर फिर मुझे लगा कल एक तारीख है तो आप सभी को बधाइयाँ भी देती चलूँगी और साथ ही अपने प्यारे प्यारे फूलों से भी मिलवाती चलूँगी। आज जो है हमारे यहाँ सूर्य देवता ने दर्शन नहीं दिए हैं, तो आपके यहाँ मौसम कैसा है आप बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पर हमारा जो मिनी रोज़ है, ये एक बटन रोज़ की वैरायटी है सिंगल पेटल में, तो इन्होंने भी बहुत अच्छे से ब्लूमिंग स्टार्ट कर दी है, बहुत सुंदर लग रहे हैं साथ में, ये देखिए। यहाँ पर है येलो हिबिस्कस और इसमें भी लगातार फ्लावरिंग हो रही है और बर्ड्स भी काफ़ी सारे आए हुए हैं। और यहाँ है हमारा वाइट मैरीगोल्ड। तो जब इसके फ्लावर्स पुराने हो जाते हैं तो इसका थोड़ा कलर येलोइश हो जाता है और जो नए फूल होते हैं उनका कलर प्योर वाइट यानी कि ऑफ वाइट होता है। और जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है गजेनिया का प्लांट और इसे मैं बिलासपुर नर्सरी से बहुत छोटे इसके सैपलिंग्स लेकर आई थी। दो थे, उसमें से एक ही ये वाला अभी रह गया है। और आगे ये डायंथस का प्लांट है जिसकी कंडीशन बहुत ख़राब थी, अब थोड़ा ये ठीक है। इसकी पत्तियाँ मैंने कट कर दी हैं, इसकी गुड़ाई कर दी है और अब देखिए ये थोड़ा ठीक लग रहा है। इसे भी मैंने बहुत छोटे से सैपलिंग्स से तैयार किया है और इसके साथ का जो पौधा है उसको भी मैं दिखाऊंगी। तो जब आपके किसी प्लांट की ऐसी कंडीशन हो जाती है तो आप एप्सम सॉल्ट पानी में मिक्स करके अपने पौधे को ज़रूर दें। इस तरह से बीच-बीच में गुड़ाई करते रहें। और छोटे प्लांट्स में मैं वर्बीना के भी सैपलिंग्स लेकर के आई थी और ये देखिए इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और इसे मैंने डहलिया के साथ ही लगा दिया था। अब मैं सोच रही हूँ कि इसे भी मैं थोड़ा सेपरेट कर दूँ। और यहाँ पर है हमारा चाइनीज़ ऑरेंज का प्लांट और इसके भी जो फ्रूट्स हैं आप देख सकते हैं थोड़े कलर बदल रहे हैं। मुझे लगता है कि अब ये पकने लगेंगे। यहाँ पर है हमारा पिंक हिबिस्कस। तो जब भी इसके फूल खिल करके सूख जाएं तो आप इन्हें हटाते रहिए और सूखे जो पत्ते हैं या फिर पीले पत्ते हैं इन्हें भी आप साफ़ करते रहिए। ऐसा करने से पौधे की एनर्जी सेव होती है, जिससे जो पौधे पर कलियां हैं वो बहुत अच्छे से खिल पाती हैं। तो जब भी आप सूखे फूल देखें तो इस तरह से आप हटा दीजिए, उसके सूखने और गिरने का वेट मत करिए। और इस तरफ हमारे रेड रोज़ में जो पहला फूल था वो स्पेंड हो चुका है, तो इसे भी मैं कट कर दूंगी। और इसके साथ ही दूसरा फूल खिला हुआ है, ये देखिए। और ऑरेंज रोज़ के प्लांट पर भी लगातार फ्लावरिंग हो रही है। किसी ने मुझसे पूछा था कि क्या हम इस टाइम पर रोज़ खरीद कर ला सकते हैं और रिपोर्ट कर सकते हैं, तो ये जो है गुलाब के लिए बहुत अच्छा मौसम है। इस टाइम पर आप गुलाब के पौधे खरीद कर ला सकते हैं और रिपोर्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ नीचे की तरफ है हमारे स्ट्रॉबेरी के प्लांट्स।
तो इसमें से जो चार प्लांट्स हैं, इन्हीं में फ्लावरिंग हो रही है, बाकी में अभी फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं हुई है। तो मेरे पास स्ट्रॉबेरी के टोटल थर्टीन प्लांट्स हैं और भी थे काफ़ी सारे। मैंने पड़ोसियों में और फैमिली मेम्बर्स को बांट दिए, क्योंकि टेरेस पे इतनी जगह भी नहीं है और जब आप कुछ लगाते हैं तो मिट्टी भी लगती है, खाद भी लगता है और गमले भी लगते हैं। तो देखते हैं अगर इस साल इनमें अच्छी फ्रूटिंग होती है तो मैं नेक्स्ट ईयर बहुत सारे स्ट्रॉबेरी के प्लांट्स लगाऊँगी। हमारे डहलिया के प्लांट्स में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, काफ़ी बिग साइज़ के फ्लावर्स आ रहे हैं। डहलिया केयर और फर्टिलाइज़र पर भी डिटेल वीडियो आने वाली है, तो आप सभी जिस तरह से मेरे शॉर्ट वीडियो को प्यार देते हैं, लॉन्ग वीडियो को भी प्यार दीजिए। और यहाँ देखिए ऑरेंज डहलिया में तो बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है। अब आगे बढ़ते हैं PVC पाइप में लगे हुए कैलेंडुला के फ्लावर्स पे। और इनके केयर टिप्स के ऊपर मैंने आप सभी को बताया था कि इसमें जो स्पेंट फ्लावर्स हैं उन्हें आप हटाते रहिए, जिससे नए नए फूल बनते रहेंगे। और इस तरह से सीजर्स की हेल्प से आप उन्हें कट कर दीजिए। मेरे इस Pipe Container में टोटल पाँच प्रकार के कैलेंडुला के फ्लावर्स हैं, यानी कि पाँच वैरायटी है इसमें। यहाँ देखिए मल्टी पेटल में ये बहुत ही खूबसूरत सा फूल खिला हुआ है। और आगे की तरफ ये दूसरी वैरायटी है, दो वैरायटी मैंने पहले ही दिखा दी थी। और यहाँ पर एक लाइट येलो कलर में है। और इस वाले प्लांट में देखिए कितनी हैवी फ्लावरिंग हो रही है। और यहाँ से आगे बढ़ने पर हमारे सारे क्राइसेंथेमम के प्लांट्स हैं जिनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है और इन सभी को मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। और मुझे लग रहा है कि इस बार 80% मेरे जो प्लांट्स हैं गुलदावदी के, वो सारे ये क्रीमिश येलो कलर के ही निकल रहे हैं। बाकी और भी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ हैं इनमें, देखते हैं अब कौन-कौन से कलर्स आते हैं। और ये देखिए ये जो कॉर्नर वाला प्लांट है इसने सबसे पहले फ्लावरिंग स्टार्ट कर दी है, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं साथ में खिले हुए। और मैं इसी वैरायटी की बात कर रही थी जो मुझे काफ़ी सारे पॉली बैग्स में मेरे दिखाई दे रहे हैं, पर कोई बात नहीं, जब ये एक साथ खिलेंगे तो हमारे ये कॉर्नर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। और इस तरफ है हमारा छोटा सा किचन गार्डन और यहाँ पर हमने काफ़ी सारे टमाटर के प्लांट्स लगा दिए हैं। काफ़ी सारे गमलों के किनारे ये उगाए थे अपने आप ही, तो हमने इसमें लगा दिया इसे और अभी हम इसको सपोर्ट दे देंगे। और साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सारे पॉपी के प्लांट्स हैं। इसके जो सीड्स हैं मैंने छोटे से टब में डाल दिए थे, तो काफ़ी सारे ये जर्मिनेट हो गए थे, तो मैंने इनको भी इसी में ही शिफ्ट कर दिया है। और यहाँ देखिए दोस्तों हमारे टमाटर के प्लांट्स में फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है और कुछ में तो फ्रूटिंग भी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए छोटा सा टमाटर लगा हुआ है। और इस बार मैंने अपने इस टैंक वाले कंटेनर में क्या कुछ नहीं लगाया है। आप यहाँ पर एनुअल क्राइसेंथेमम के प्लांट्स भी देख सकते हैं, इनको भी मैंने सीड से ही लगाया है। तो जैसे ही हम सारी सब्जियाँ इसमें से हार्वेस्ट कर लेंगे तो ये जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं इनमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी, तो हमारा ये जो टैंक वाला कंटेनर है वो खाली नहीं रहेगा और देखने में भी खूबसूरत लगेगा। और यहाँ से हमारा गार्डन कुछ ऐसा लगता है। और यहाँ पर इस वाले डायंथस में बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है। और जो मैंने आपको स्टार्टिंग में डायंथस का प्लांट दिखाया था जिसकी कंडीशन ठीक नहीं थी, इन दोनों को ही मैंने साथ में ही लगाया है। और डायंथस में ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए इस तरह से आप इसके सूखे फूल हटाते रहिए। और ये जो सर्दियों के फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं इन्हें सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो आप दस दिन में एक बार सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र इन्हें ज़रूर दें।
और अभी हमारे नास्ट्रेशियम के प्लांट पर भी बहुत ही खूबसूरत से फूल खिले हुए हैं और जैसे इसके फूल स्पेंड हो जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन कलर के सीड्स भी बनने लगे हैं। हमारे यहाँ पे इनके प्लांट्स नहीं मिलते हैं तो इनको भी मैं बहुत ढूंढ करके बिलासपुर से छोटे छोटे सैपलिंग्स लेकर आई थी। और यहाँ पर हमारा बहुत ही खूबसूरत सा यूफोरबिया मिली का प्लांट है और इसमें भी बहुत बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है। और यहाँ पर एक और नास्टेशियम का प्लांट है जिसे बंदर ने उखाड़ करके यानी कि तोड़ करके फेंक दिया था। पिछली वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था। और ये देखिए इसमें बहुत ही खूबसूरत सा ब्राइट ऑरेंज कलर का फ्लावर खिला है और भी काफ़ी सारे बर्ड्स आए हुए हैं। और अगर ये प्लांट बिल्कुल सही सलामत होता तो जो पहले आपको दिखाया नॉस्ट्रेशियम का प्लांट बिल्कुल वैसे ही इसमें भी फ्लावरिंग होती। तो इस बात का बहुत ही अफसोस है मुझे। पर फिर तुरंत ही मैंने इसके कटिंग्स इसी गमले में लगा दिए थे और इसने सर्वाइव कर भी लिया है और देखिए फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो I hope आने वाले दिनों में ये अपने साथ के पौधे की तरह ही फ्लावरिंग पर आ जाएगा। और इस तरफ हमारे गेंदे के पौधे हैं और पिछली वीडियो में मैंने बहुत अच्छी तरह से गेंदे के पौधों को आप सभी को दिखा दिया था। अगर आपने my first terrace garden overview वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। यहाँ पर हाइब्रिड विंका है जिसे मैंने सीड से लगाया है और ये जो डायंथस का प्लांट है इसे मैंने कटिंग से लगाया है। और यहाँ पर मेरे कैलनकोई के छोटे-छोटे से प्लांट्स हैं जिनको मैंने कटिंग से लगाया है। कटिंग से ये बहुत आसानी से लग जाते हैं और देखिए कितने छोटे-छोटे से प्लांट्स पर फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। और यहाँ पर डॉग फ्लावर के सीड से लगे हुए प्लांट्स हैं जिनको मैंने ट्रांसफ़र नहीं किया है अभी तक, तो देखिए इनमें ही फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। अगर मुझे कुछ गमले खाली मिलते हैं तो उनमें मैं इन सभी को शिफ्ट कर दूंगी। और काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि आप येलो वाटर लिली का प्लांट दिखाइए, तो ये है हमारा येलो वाटर लिली का प्लांट और अभी ये डॉर्मेंसी में है, अभी इसमें ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो रही है। जो पत्ते निकले हुए हैं ये देखिए, ये बहुत ही धीरे-धीरे से निकलते रहते हैं और जड़ें तो बहुत अच्छे से डेवलप हो चुकी हैं। तो फरवरी मार्च में मैं इसे नए टब में शिफ्ट कर दूंगी, अभी के लिए फ़िलहाल ये इसी में ही रहेगा। तो अभी हमारे टब वाले प्लांट्स की कंडीशन कुछ ऐसी है, प्लांट्स सही हैं पर अभी ये सारे डॉर्मेंसी में हैं। और पिछली वीडियो में आप सभी को मैंने अपनी मिनी से नहीं मिलवाया है, तो ये जो है इसे मैंने ब्रोकन कप से बनाया है, जो टी कप्स होते हैं उनसे और क्ले से। आपने ऑनलाइन कुछ इस तरह के डॉल प्लांटर्स देखे होंगे जो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं और मैंने इसे बिल्कुल फ्री में तैयार कर लिया है। तो मेरी ये मिनी आप सभी को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर ऊपर की तरफ हमारे बहुत ही खूबसूरत से हैंगिंग बास्केट्स हैं, आप देख सकते हैं पिटूनिया ने कितनी बढ़िया तरीके से पूरे बास्केट को कवर कर लिया है। और सच कहूँ तो मुझे हैंगिंग बास्केट्स में लगे हुए प्लांट्स बहुत पसंद हैं, इन्हें देख करके बहुत खुशी होती है और बहुत ही सुकून मिलता है आंखों को। मैं सोचती हूँ कि अगर मेरे गार्डन में थोड़ी और जगह होती और थोड़े और हैंगिंग बास्केट्स होते तो मैं उनमें तरह-तरह के फ्लावरिंग प्लांट्स लगाती, जैसे पेंजी, वर्बीना। और साथ ही आप सभी को मैं इम्पेशन के प्लांट्स दिखा देती हूँ जिनमें बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए, अगर आपको इस तरह की फ्लावरिंग चाहिए तो आप भी इम्पेशन के प्लांट्स ज़रूर लाइए नर्सरी से, इस टाइम भी आप लगा सकते हैं।
ओके फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। वीडियो अगर पसंद आई तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, Gardening में व्यस्त रहिए। बाय।